हेलो वेंट्स आज मैं आपको 2018 की दे कल्ट पिट यह मूवी एक्सप्रेंड करने वाला हो इसमें एक आदमी की वाइफ का मर्डर होता है पर उसके बाद इस आदमी के फ्रेंड पर ही सबका शक जाता है पर इसकी खुद इन्वेस्टिकेशन यह आदमी करने लग जाता है इसक हुआ क्या है यह देखने के लिए जाता है पुलिस उसे रोकते हैं पर वो देख लेता है कि जौन की वाइफ का मर्डर हो चुका है यह देखकर उसे सद्मा लग जाता है जौन बाहरी स्टेर केस पर रो रहा होता है इसके बाद डायर्ट लिए में छे मेने गुजर गया है यह दिखता है और जॉन अब इस मर्डर की इन्वेस्टिकेशन करने लग चुका है पार्किंग लॉट में एक आत्मी का वो वेट कर रहा होता है यह आत्मी जब उससे दिखता है तो उसे वो किर्णाप कर लेता है यहाँ पैरलल में हमें दिखता है कि मार्क पर शक चला गया चाहिए गार कि जान की वाइफ को मार्क नहीं मारा है इस वाजह से ऊसे अरेस्ट कर लिया गया था इसकी आज ही रिगा खता है पर हमें पता है कि जॉन ने अभी-भी एक आद्मी को कीर्णाप किया है जॉन को कॉल करने का बहुत क्याने करती है गहरं कॉलीजर तो अपने lawyer से कहती है तुम जाना रुको मैं जल्दी से John के घर जाकर आती हो lawyer कहता है कि ऐसा कुछ भी मत करो हम उसे जबरदस्ते नहीं कर सकते testimony देने के लिए अगर हमने की तो कुछ trouble हो सकता है पर यह मानने नहीं वाली यह directly John के घर पर जाने के लिए ready हो जाती है हमें फिर से John दिखता है और जिस आदमी को उसने kidnap किया था उसके हाथ पे रोव बान देता है यह आदमी कहता है कुछ misunderstanding हो कि मैंने कुछ भी नहीं किया है प्लीज मुझे जाने दो पर John यह सब मानने वाला नहीं जान कहता है कि अब मैं तुम्हें कुछ questions पूछूंगा उसे choice देता है कि तुम्हें वैसे भी answer करना ही है तो जल्दी से मुझे सब कुछ बता दो यह आदमी कहता है कि मुझे तुम जो पूछ रहे हो इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है जान उसे धमकाता है और कहता है कुछ दिनों पहले तुम यहाँ आये थे तुम क्यों यहाँ आये थे यहादमी कहता है कि यहाँ तो murder हुआ था मैं curious था इसलिए मैं देखने के लिए आये था जान बोलता है murder हुए 6 मैने हो चुके है अब तुम्हें क्यों curiosity आये यहादमी बोलता है कि मेरे wife ने मुझे अभी अभी बता है इसलिए हमें देखने के लिए आये था जान इस पर बिलिव नहीं करता एक हटोड़ा लेता है और इस आदमी का पेड़ तोड़ देता है यह scene था murder होने के बाद 6 मैने बाद का अब हमें फिर से murder होने के 5 मैने बाद का scene दिखाये जाता है जान की wife का murder हुए हुए 5 मैने हो चुके है पर फिर भी जान अभी तक अपने घर पर नहीं गया है वो hotel में ही रह रहा है आज उसे police ने बुलवाया होता है पुलिस का पुराशर जान की friend Mark पर ही था इसलिए उन्होंने उसे arrest कर लिया है अब इस case को close कर देते हैं जान की wife के कपड़े विगरा सब को सामन उनने as a evidence ले लिया था यही लेने के लिए उन जान को बुलाते हैं जान डिस्टाब है क्योंकि उसे नहीं लगता कि उसकी friend ने इस सब किया होगा पुलिस station में पुलिस investigation की files विगरा हो देखता है यह directly उठा लेता है पुलिस भी से ले जाने देते हैं क्योंकि उनके पास और कुछ copies है जब इस model में फिर से आता है तब हमें दिखता है कि Mark की wife Linda वहा आती है वो जान से बहुत दिनों से बात करना चाहती थी पर जान उसे मिल ही नहीं रहा था जान पहली बार Linda को अंदर आने के लिए मना कर रहा होता है पर Linda फिर भी आ जाती है Linda उसे कहती है कि Mark ने एक अपेल दी है जिसमें वो कह रहा है कि उसने murder नहीं किया है इसकी फिर से hearing होने वाली है अब यह जान से पूछ रही होती है क्या तुम court में कहोगे कि Mark यह सब नहीं कर सकता अगर John ने सच मुझ में कह दिया कि उसके friend ने यह नहीं किया है तो शायद उसके friend को कोई भी सजा नहीं होगी Linda John से कहती है कि क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारा friend यह सब कर सकता है John कहता है कि मुझे कुछ भी पता नहीं है जॉन को पता है कि उसके फ्रेंड ने नहीं किया होगा पर रिलल कल्पिट कोने इसे धूंडना बहुत इंपोर्टन है जॉन कन्फियूसट है उसे पता नहीं है कि ये कोन कर सकता है Linda केती है कि प्लीज आ कर टेस्टी मुन देतो पुलिस को मार्क का हे जॉन की वाईफ के पास मिला था इसी वज़े से पुलिस ने मार्क को फ्रेम कर दिया है लिंडा रोने लग जाती और केती है कि प्लीज हमें हेल्प करो जौन जादा डिस्टब हो जाता है और लिंडा को घर से बाहर निकाल देता है जौन पाच महिने तक अपने घर ने गया था जौन अपने घर को फिर से देख नहीं सकता था इसी वज़े से पाच महिने तक वो घर ही ने गया उसके लैंडलोड का भी उसे कॉल आने लग जाता है और कुछ इशूस होने लग जाते है इसे वज़े से वो अपने घर में फिर से मूविन कर लेता है वो घर पोचता है जिस तरह से चीजे थी उस तरह से रख देता है कुछ साफ सपाई वो करने लग जाता है इसके बाद नेकसिन में हम देखते हैं कि लिंडा अपनी बेटी को स्कूल में चोड़ने के लिए स्टॉप पर आती है इसी स्टॉप पर उसकी बेटी की क्लासमेट्स की मदर्स जो होती है इसे पता होता है कि लिंडा के हस्बन ने ये सब किया था येसे हेट करने लग गई है इन दोनों में यहाँ जगड़ा हो जाता है लिंडा बहुत रोती है और अपने बेटी को लेकर जाती है जॉन आसपासी था और ये सब वो देख रहा था रात में जॉन घर पर होता है और उसे लगता है कि कोई आदमी बाहर है एक आदमी घर के अंदर जाक रहाता है दोनों से पकड़ लेता है और पूछता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो यह आदमी कहता है कि मुझे लग रहा था कि घर पर कोई भी नहीं है इसलिए ओ देखने के लिए आया था जॉन फिर इस आदमी को छोड़ देता है अंदर आकर जहाँ पर उसकी वाइफ कबड़े रखती थी वो उस टैंड को नोटिस करता है पुलिस ने क्राइम सीन्स के फोटोस लिये थे इस फोटोस से वो उसे कंपेर करता है इस चीज को आप याद रखना मुवी जैसे प्रोग्रेस होगी तब यह आपको काम आएगा यह जो सब हम देख रहे थे कि जॉन को पुलिस टेशन में बुलवाया गया था वो अपने घर में फिर से मुविन हो गया है यह मर्डर होने के बाद 5 महने के बाद का सीन्स थे इसके बाद हम फिर से मर्डर होने के बाद 6 मैने के बाद का सीन्स देखते है जिस में जॉन ने एक आदमी को किड्नैप कर लिया है उसे लगता है कि यही कल्रूपिट है जॉन ने अभी-भी इस आदमी का बेट तोड़ा है तो यादमी कहता है कि क्यों ये कर रहे हो अगर तुम्हें लगता है कि साचोच में मैंने ये मर्डर किया है तो पुलिस को तुम ये सब बता दो तुम क्यों मुझे फ्रेम करना चाहते हो हमें फिर से पास में ले जाया जाता है इस scene में हम देखते कि John और Linda इन दोनों को पुलिस ने बुलवाया है इसे पहले Mark को इन्होंने arrest कर ले होता है Linda पुलिस से पूछ रही हुती है कि क्यों आपने Mark को arrest किया है उसे लगनी रहा होता कि Mark ने murder किया है पुलिस कहते कि murder scene पर Mark का hair हमें मिला है John कहते है कि Mark हमारे घर पर आता जाता रहता है तो यह बहुत ही normal है पर पुलिस कहते है कि तुमारे wife के mouth में हमें उसके hairs मिले थे इसका मतलब है जब murder हुआ था तो Mark वही था murder 9 बज़े हुआ था Mark कह रहा है कि वो घर था पर हमें पता करने क कोई भी जरिया नहीं है कि वो घर पर ही था Mark कह रहा है कि उस वक्त वो अपने घर पर था पर पुलिस को पता करने कोई भी जरिया नहीं है क्योंकि उस दिन बहुत ही बारिश हो रही थी उन्होंने अगर CCTV कैमेरीस भी चेक किये फिर भी उन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा लिंडा उस दिन अपने सिस्टर के हा गई थी इसी वज़े से मार्क घर पर था या नहीं ये भी वो कन्फरम नहीं कर सकती इसके बाद पुलिस जॉन को घर बेच देते और इन दोनों का घर आसपास ही था क्योंकि इन दोनों ने मिल कर डिसाइड किया था कि ये दोनों जरा आसपास रहने चाहिए ये दोनों फैमिलीज एक दुसरे के अच्छे फ्रेंड्स थी मार्क ने उसके बिजनेस के लिए इसका मतलब है मार्क इसे कवर आप करना चाहता था इस मैसेज में था कि मेरी वाइफ को कुछ भी नहीं बटाना इन सब से पुलिस ने कन्फर्म किया था कि मार्क ने ही जॉन की वाइफ को मारा होगा लिंडा को अब ये सब पता चल चुका है तो डारीक्ली मार्क के पास आती है मार्क को सब पुछती है कि तुम भाग क्यू गए थे मार्क कहता है कि हम दोनों का बहुत ही जगड़ा हो गया था ये जो जगड़ा हुआ था, ये भी जॉन की वाइफ की वज़े से हुआ था, क्योंकि मार्क हमेशा उसके पास जाता रहता था, लिंडा भी शग करने लग गई थी, कि मार्क का और जॉन की वाइफ का इन लोनों का अफेर है, इसी चीज़ को लेकर मार्क और लिंडा का पर अब मार्क लेंडा से कहता है कि जब मैं जॉन की वाइफ के पास था तब मुझे और एक आदमी दिखा था जो डोर पर आया था इस आदमी के बारे में उसने पुलिस को नहीं पताया है अगर उसने पुलिस को यह सब कहे दिया तो यह कंफर्म हो जाएगा कि मार्क जॉन की वाइफ के घर पर था पर अभी तक यह गंफर्म नहीं है इसके बाद हमें फिर से प्रेजेंट दिखाया जाता है जॉन ने एक आदमी को किन्नैप किया है आज मार्क का कोट था जिसमें जॉन टेस्टिमने दे सकता था कि मार्क ने कुछ भी नहीं किया है पर वो कभी आया ह लिंडा जॉन के घर पर आ जाती है वो अंदर आकर देखती है कि जॉन ने किसी को किन्नैप कर लिया है उसे पुछती कि यह सब क्या है तो जॉन उसे सब को सिचुएशन समझाता है लिंडा जॉन को कहती है कि इस आदमी को तुम जाने दो इसने कैसी मर्डर किया हो सकता है जौन को अनेट बसने लगता है कि यह ही killer है। लिंडा फिर बोलती ही कि अगर तुम्हें लगता है कि यह killer हो सकता है, तो तुम अब code चलो। मांग ने यह सब नहीं किया है यह code में बोल दो। जौन अभी भी confused है। वो लिंडा से कहता है कि इसने अभी तक confirm नहीं किया है कि उसने ही मेरी wife को मारा था। जब तक John को मालूम नहीं हो जाता कि किसने उसकी wife का murder किया था तब तब वो कुछ भी करना नहीं चाहता। इसके बाद हमें फिर से पास दिखाया जाता है। John अपनी wife के murder का investigation करने लग जाता है। प्रैम सिन की photos के पास है तो जिस तरीके से घर था उसी तरीके से सब को जो recreate करता है। जिस तरीके से घर में खुलने करा पड़ा था वो सब वो वैसे ही लगा देता है। रिंडा फिर से जॉन को समझाने के लिए घर पर आती है कि वो गवाई दे कि माक ने ये सब नहीं किया है तो सब घर देखकर वो शौक हो जाती है। जॉन फिर उसे कहता है कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूँ। मैं इस चीज से मुवान नहीं कर पा रहा जब तक मुझे पता नहीं चल जाता कि मेरी वाईफ का मर्डर हुआ क्यू था इसके बीचे रिजन क्या था तब तक मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। इंडा कहती है कि क्या तुम्हें सच में लगता है कि मेरे हस्बंड ने क्या होगा। जॉन कहता है कि ऐसा मुझे नहीं लगता। जॉन फिर उसे कपड़ों का स्टैंड दिखाता है। जॉन कहता है कि जिस रात मर्डर हुआ था तो यहाँ पर मेरी वाइफ की अंडर्वेर थी। दौर पर कोई आया होगा इसलिए उसने उसे कवर कर दिया था। अगर उस दिन मार्क आया होता तो वो डार्रिटली उस अंडर्वेर को बेटरू में जाकर रखा थी। पर उसे पता था कि मार्क नहीं है कोई और था इसलिए उसने सिर्फ इसे कवर कर दिया। जौन को ये मालूम है क्योंकि उसकी वाइफ की हमेशा की आदत थी। जौन की वाइफ का फेस एक टॉवेल से कवर कर दिया गया था और ये टॉवेल मार्क नहीं उन्हें गिफ्ट किया था। जौन केता है कि मार्क ये नहीं कर सकता। लिंडा फिर से होपफुल बनती है। वो कहती है कि ये सब चीज़े तुम पुलिस को बता सकते हो। वो जौन केता है कि मैंने अल्रेडी बता दी है पर वो इसे माननी रहे। जौन फिर लिंडा को कहता है कि मुझे तुम हेल्प कर हम असली यह किस ने किया था इसे ढूण लेंगे इसके बाद हम फिर से प्रेजन्ट में आ जाते है जॉन रूम से बाहर निकल जाता है और जिस आदमी को जॉन ने किन्टैप किया था उसके साथ लिंडा है यह आदमी लिंडा से कुछ बात करना चाता है लिंडा इस आदमी की मूँ से पट्टी निकालती है यह आदमी कहता है कि जॉन है रियल किलर है मैं उस रात इस घर पर आया था मैंने जॉन को वहा देखा था कुछ दिनों पहले लिंडा को भी यह शक गया था यह क्यों गया था अब हम देखेंगे लिंडा जॉन को हेल्प करने लग गई थी रियल कातिल को ने इसे ढूणने के लिए एक दिन जब वो घर पर आये तो जॉन की वाइफ का सेलफ़न वहा था यह वही सेलफ़न है जो पुलिस ढूणनी पा रहे है जब जॉन को उसने गन्फरंट किया जॉन बोला कि मेरी वाइफ की और मेरी बहुत सारी परसनल फोटो इसमें थी कि मैं डारेक्ली पुलिस को नहीं दे सकता था बनने से पहले जॉन की वाइफ ने एक टेक्स्ट लिखा था इसमें उसने एक इनिशियल लिखा था जिसका नाम था एल अब इसे पता नहीं है कि वो क्या टाइप करना चाहती थी मर्डर किस तरह से हुआ होगा इसे फिल से रीक्रियेट करने की कोशिश करी जॉन कहता है कि मेरी वाइफ कीचन में थी जब मैं मर्डर हुआ था मर्डर ने उसका गला दबाने की कोशिश की और ये डारेकली लिंडा का गला भी दबाने लग जाता है लिंडा बहुत ही डर जाती है और दोर की तरफ भागती है जॉन कहता है कि मैं यही प्रूव करना चाता था अगर तुम्हें कोई मार रहा है तुम डारेकली दोर के पास भागोगी जॉन की वाइफ पेट्रूव के पास भागी थी यह उसे बहुत ही सस्पिशिस लगता है पर अब यह सब जॉन ने जो किया है यह देखकर लिंडा बहुत ही डर जाती है लिंडा को शक होने लगया था कि जॉन ने यह मरडर किया होगा लिंडा फिर अपने हस्बर्ण मार्क से मिलने के लिए आई थी वो मार्क से बोली क्या तुमें लगता है कि जॉन ने क्या हो सकता है मार्क बोला यह मुझे इससे फरक नहीं पड़ता अगर जॉन ने चाहा तो टेस्टिमोरी देखकर मार्क को जेल से बहार निकाल सकता है यही इंपोर्टन्ट है वो लिंडा को समझाता है कि अगर तुम जॉन पर ही शक करने लगे तो जॉन गवा ही नहीं देगा वो उसे एक कुछ भी ना करने के लिए कहता है अब हमें फिर से प्रेजेंट दिखा जाता है जो आदमी किन्नैप हुआ है इससे लिंडा बात कर रही है आदमी कहता है कि मुझे जल्दी से जल्दी तुम छोड़ दो पुलिस को कॉल करो और मैं पुलिस को सब कुछ बता दूँगा तुम्हारा हजबन भी फ्री हो जाएगा लिंडा भी इस बात के लिए मान जाती है उसे अंटाय करती है तभी जॉन ये सब देख लेता है जॉन जल्दी से भागता है पर लिंडा डोर बन कर लेती है जल्दी से पुलिस को कॉल लगा देती है जौन एक हतोड़ा लेता है और दर्वाजे को तोड़ने लग जाता है यह दर्वाजा तोड़ कर इस आदमे को मारने वाला होता है तब यह आदमी कहता है कि मैं यही था जिस रात murder हुआ था मैंने उस रात crime scene पर Mark को देखा था लिंडा कहती है कि जूट बोल रहा है यही असली killer है यहादमी कहता है कि अगर मैं killer हूँ तो यह मुझे क्यों बचाना चाते थी यहादमी सच बता देता है कि जब मैंने कहा कि तुम असली killer हो तब यह मुझे छोडने के लिए ready हो गई लिंडा सिर्फ यही चाती है कि उसका husband free हो जाए इसके लिए कुछ भी करने के लिए ready है जॉन पूछता है कि अगर सच मुझ में यह सब सही है तो तुम murder scene पर चाकू लेकर क्या कर रहे थे अब इस आदमी के पास चाकू था यह जौन को केसे पता है यह हमें flashback में पता चलता है flashback स्टार्ट होता है हमें दीखता है जौन का बीपी fix था कि मार्क के लिए वो गवाई देगा पर जौन जब रात में एक super shop में गया तो इस shop का owner जौन को जानता था यह जौन को बोला कि मेरे पास कुछ है तुम्हें दिखाने के लिए जिस रात murder हुआ था एक आदमी वहाँ आया था और उसने एक knife buy की थी इस गाड़ी की number blade भी जौन को मिल जाती है यह सब information उसने police को दी और police ने इसे ignore कर दिया क्योंकि मार्क के खिला बहुत जादा सबूत है जौन ने फिर एक police officer को बहुत सारे वैसे दिये इस पैसों के बदले में वह number blade किसकी थी यह information जौन ने निकल वाई इसके बाद वो उस आदमी कहता है कि मेरी wife का और Mark का चक्कर चल रहा था मैं Mark का ही पीछा कर रहा था इसलिए Mark को मारने के लिए मैंने knife bike की थी मुझे उस दिन लगा था कि Mark मेरी wife के पास आएगा Mark जब उसके घर से बाहर निकला तब से मैं उसका पीछा कर रहा था पर वो directly तुम्हारी wife के पास मैं उपर गया और मैंने दरवाजा खट-कट आया था तभी मुझे वहां Mark दिखा मुझे लगा कि Mark का और मेरी wife का चक्कर नहीं चल रहा है और उसके बाद मैं वहां से निकल गया जॉन को अब 100% लगता है कि उसने friend नहीं किया है लिंडा फिर से उसे समझाने लग जाती है क तो फिर से सोचने लग जाता है वो सुचता है कि उस रात अगर Mark काया था तो अंडर्वेर हॉल में ही क्यों थी फोन पर उसकी wife जब message टाइप कर रहे थी तो वहां L लिखा हुआ था इसके बाद जिस आदमे को उसने किन्नेप किया था उसने जब बोला कि ये सब जॉन ने क तब ही हमें दिखता है कि जिस आदमी को उसने किन्नेप किया था उससे लिणा मार देती है चुमने Mark और जो आदमी किन्नेप हो था उसकी wife का affair चल रहा था एचीज जॉन की wife को पता चल गई थी इसलिए Mark ने उससे कहा था कि प्लीज मेरी wife को कुछ भी मत बताना उस रात लि घर में आई उसने जॉन की wife को कहा कि तुमने ये सब क्यों किया है और इसके बाद उसे मारने लग गए उसका गला दबाने की उसने कोशिश की पर उसने रियलाइज किया जो वो कह रही है गलत कह रही है पर तब तक बहुत ही देर हो चुकी थी जॉन की wife डर गई थी लिंड क्या गिडगिनाने लग जाती है वो कहती है कि मेरी बेटी है मेरा husband है हम फिर से family बन सकते है प्लीज हमें help करो जॉन को पता है कि लिंडा ही murderer है तो ये मानने नहीं वाला जॉन आगे जा रहा होता है तो हतोड़े से अपने आपको ही मार डालती है जिस हतोड़े से murder हुआ थ और इसलिए अब वो मार को छोड़ देते हैं मार फिर अपनी बेटी को लेने के लिए चाता है लिंडा की एक sister थी जहावर उसने अपनी बेटी को रखा था लिंडा की sister लिंडा की सब कुछ चीजे मार को दे दीती है आगे चल कर जब ये सब चीजे वो देखता है तो अपने फ्रेंड को एक चांस मिल सकता है अच्छी लाइफ जीने का इसलिए सब कुछ इलजाम वो अपने आप पर ले लेता है यही मूवी एंड हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवी